Hello everyone, this is Satyam Upadhyay and welcome to my YouTube channel Durgam Vigyan Sansthana. आज हम लोग BARC में आई हुई प्रीवियस ईयर की प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे और ये प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो मुझे मेमोराइज थी और क्योंकि मैंने लास्ट ईयर्स में BARC के एग्जामिनेशंस दिए थे तो कुछ प्रॉब्लम्स याद हैं, पर ये जो मैं अभी प्रॉब्लम्स आपसे डिस्कस कर रहा हूँ वो 2021 की प्रॉब्लम्स हैं। और जैसा कि आपको पता है कि BARC की प्रॉब्लम्स जो क्वेश्चंस होते हैं वो कहीं भी नहीं मिलते हैं, BARC की ना BARC की वेबसाइट पे। जिन लोगों को मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वही क्वेश्चंस बस मिल पाते हैं, बाकी कहीं भी अवेलेबल नहीं होते हैं। तो यहाँ पे ये जो जो भी क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस करूँगा जो भी मुझे याद थे और अदर रिसोर्सेज से मैंने फाइंड आउट किए हैं वो मैं यहाँ पे डिस्कस करता हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे कह रहा है hyperfine structure splitting occurs due to. यहाँ पे एक पूछा है कि हाइपरफाइन जो स्ट्रक्चर स्प्लिटिंग होता है वो उसका रीज़न क्या है। तो रीज़न, सबसे बड़ा जो रीज़न होता है पहला वो होता है न्यूक्लियर स्पिन, क्योंकि न्यूक्लियर के अंदर न्यूक्लियर स्पिन एग्जिस्ट करता है जिस वजह से हाइपरफाइन स्ट्रक्चर स्प्लिट स्प्लिट करता है। पर एक अदर रीज़न भी है साथ साथ इलेक्ट्रॉन स्पिन। ये दोनों ही रीज़न होते हैं जिसकी वजह से हमें हाइपरफाइन स्ट्रक्चर मिलता है। हाइपरफाइन स्ट्रक्चर जो है वो फाइन स्ट्रक्चर फाइन स्ट्रक्चर से आगे का एक स्टेप है। तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखते हैं, what is the partition function for the two bosons occupying two energy states zero and E. Basically ये कैनोनिकल एंसेंबल से रिलेट करके क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ पे पार्टीशन फंक्शन का जो फॉर्मूला होता है वो लिख रखा है। ये डिस्क्रीट केस में पार्टीशन फंक्शन का फॉर्मूला है। अब हम यहाँ पे टू बोसॉन्स को एनर्जी लेवल्स में फिल करेंगे कि कैसे फिल कर सकते हैं। सबसे पहले हमने एक टेबल बनाई, आप लोगों के लिए भी एक टेबल बनानी पड़ेगी और ऐसे ही करना है सॉल्व अगर आगे कभी क्वेश्चन आता है तो। तो वहाँ पे जो जीरो जिस एनर्जी स्टेट का एनर्जी है वो वो लिख लिया और एप्सिलॉन वाला लिख लिया और हमने ई आई लिखा है and ji I ji आई जो है वो डीजनरेसी है। अब जीरो एनर्जी स्टेट्स में कितने पार्टिकल्स रह सकते हैं, बोसॉन्स हैं, कोई भी कंडीशन नहीं होगा कि एक ही रहेगा या दो रहेगा, सारे के सारे रह सकते हैं। तो हमने सारे के सारे जीरो में ला के डाल दिए। ओके, यहाँ पे भर दिए। उसके बाद एप्सिलॉन में एक भी नहीं रहेगा। अब एक जीरो वाली स्टेट में रख दिया, एक एप्सिलॉन वाली में, तो एनर्जी कितना हो गया एप्सिलॉन और यहाँ पे जीरो। फर्स्ट केस में जीरो, थर्ड में एप्सिलॉन एंड आगे हम क्या करेंगे कि जीरो वाले में एक भी नहीं रखेंगे, एप्सिलॉन वाले में दोनों पार्टिकल्स को रख देंगे। टू एप्सिलॉन इसका टोटल एनर्जी हो जाएगा। तो हमारे पास ये तीन ऐसे एनर्जी स्टेट्स बन गए जिन पॉसिबिलिटी से पार्टिकल्स उन दो एनर्जी लेवल्स में रह सकते हैं। तो इनका डिजनरेसी तो वन ही है सबका, देखिए आप लोग कोई भी रिपीट नहीं कर रहा है तो डिजनरेसी वन होगा। यहाँ अप्लाई करते हैं जो भी हमने इस टेबल से लिया है। देखिए यहाँ पे degeneracy one e to the power energy zero, corresponding energy रख दी यहाँ पे, plus one E energy corresponding और डिजनरेसी रखते जाएंगे, रखते गए और यहाँ पे हमें ये पार्टीशन फंक्शन फाइंड आउट हो गया। तो ये आंसर है इस प्रॉब्लम का। और ऑप्शंस याद नहीं है मुझे कि क्या ऑप्शंस थे, बाकी मैं चाहता तो लिख भी सकता था, पर क्या फ़ायदा जब ऑप्शंस याद ही नहीं है तो ऐसे ही अपने मन से बना के लिख दो तो कोई फ़ायदा नहीं है। बाकी ये करेक्ट आंसर है, आप लोग देख लेंगे एक बार, खुद से सॉल्व कीजिए। जो थर्ड प्रॉब्लम है वो इलेक्ट्रो डायनेमिक्स से हो आया था और बहुत ही अच्छा प्रॉब्लम है। यहाँ पे हमें दिया रखा था three equal charge Q are placed at three corners of a so of a square of length A, then what will be the electrostatic potential at fourth corner of the square. Okay, तो ये पूछा गया था। सबसे पहले एक स्क्वायर ड्रॉ कर रखा है मैंने, यहाँ पे फोर कॉर्नर्स दिखाए गए हैं ए बी सी डी, और जो बी सी डी हैं उन पे चार्ज क्यू रखा गया है, क्यू इस पे, क्यू इस पे, क्यू इस पे। इस तरीके से हमने अपने इस स्ट्रक्चर को ड्रॉ किया। यहाँ लैंग्वेज भी लिख रखी है, we assume a square A B C D charges at B C D and need to be find potential at A. Okay, तो हमें ए पे पोटेंशियल फाइंड आउट करना है, तो देखते हैं। जो ये पॉइंट ए है इस स्क्वायर का, इस पे जो पोटेंशियल होगा वो बी पे जो चार्ज प्रेजेंट है उसकी वजह से पोटेंशियल आएगा, सी पे जो चार्ज प्रेजेंट है उसकी वजह से पोटेंशियल आएगा, एंड डी पे जो चार्ज प्रेजेंट है उसकी वजह से पोटेंशियल हमारा हमारा आएगा। तो जो पॉइंट ए पे पोटेंशियल होगा वो इन थ्री जो चार्जेस हैं इनकी वजह से सम के इक्वल होगा। और हम लोग फार्मूला पहले ही जानते हैं कि आ, किसी भी आइसोलेटेड चार्ज की वजह से किसी एक पॉइंट पे जो पोटेंशियल होता है उसका value Q divide by four pi epsilon naught divide by R होता है, ये वैल्यू होता है। इस फार्मूला की हेल्प से ये पोटेंशियल फाइंड आउट करेंगे एट पॉइंट ए। सबसे पहले जो पॉइंट बी पे चार्ज है उसकी वजह से हम लोग लिखेंगे, सिंपली डिस्टेंस ए है तो हमने यहाँ पुट कर दिया। यहाँ पे इस केस में डिस्टेंस ये वाला, ये डायगोनल का जो लेंथ होगा वो under root two times A होगा।
ओके, तो यहाँ पे मैंने पुट किया वन बाई वन और Q divide by four pi epsilon naught A common होगा, तीनों टर्म्स में ही हमने कॉमन ले लिया और वन प्लस वन टू हो जाएगा, उसको ऐड कर दिया तो जो फाइनल पोटेंशियल आ जाएगा Q divide by four pi epsilon naught divide by A two plus one by root two. ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। अब हम नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। ये जो प्रॉब्लम था वो पूछा है, बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है और यहाँ पे दे रखा है which quantity is invariant under Lorentz transformation. तो इसमें क्या दे रखा था, चार्ज दे रखा था and E square minus V square दे रखा था और एक ऑप्शन था बोथ का और एक था नन ऑफ these. तो आप सभी जानते हैं कि charge is a invariant quantity under Lorentz transformation, but यहाँ पे एक कंडीशन और भी है कि ये जो होता है E square minus V square, ये भी under the Lorentz transformation invariant होता है। ओके, तो ये जो सी ऑप्शन था वो करेक्ट हो जाएगा बोथ। ओके, तो नेक्स्ट जो फिफ्थ प्रॉब्लम है हमारा, उसमें हमें एक मैट्रिक्स गिवन था और उसमें पूछ रखा था कि ये मैट्रिक्स कौन सा इक्वेशन सेटिस्फाई कर रहा है। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना होगा, इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखना होगा। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन ऑफ ए हमने लिखा determinant of A minus lambda I. I is the identity matrix and uh, lambda is the eigenvalue of this uh, matrix A और इस मैट्रिक्स हमें यहाँ पे दे रखी है। अब यहाँ पे हम लोग जब हम पुट करते हैं ये सारी चीज़ें तो हमें जो मिलता है determinant one minus lambda two five one minus lambda. इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद वन माइनस लैम्डा ये मल्टीप्लाई होगा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से। ओके, ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा इस तरीके से, ये से मल्टीप्लाई होगा और ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमें मिल जाएगा one minus lambda square minus ten is equals to zero. जब इसको ये स्क्वायर को ओपन करेंगे तो स्क्वायर ओपन करने के बाद lambda square plus one minus two lambda minus ten ये फाइंड आउट होगा। Lambda square minus two lambda और one minus ten minus nine remaining रहेगा, यहाँ पे लिख दिया इज इक्वल टू ज़ीरो। अब according to Cayley Hamilton theorem हम लोग जानते हैं कि जो मैट्रिक्स होता है वो अपना कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन जो होता है वो सेटिस्फाई करता है। तो क्या मतलब इसका मतलब ये है कि अगर हम लैम्डा की लैम्डा को मैट्रिक्स ए के इक्विवेलेंट मान लें तो वो हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं A square minus two A minus nine. थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पे, मुझे मैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिखना भूल गया। ओके, तो लिखते हैं This is I identity matrix. Okay, a square minus two a minus nine I is equals to zero. ये हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया। ये क्वेश्चन उस ऑप्शन में दे रखा था और करेक्ट भी हो रहा था, तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना था। आगे नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। प्रॉब्लम नंबर सिक्स है हमारा, if a plane intersect the crystallographic axis at A comma two B comma C, then what is the Miller indices H K L of the plane. Okay, तो इन जो इंटरसेक्ट इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये प्लेन जो है हमारा इन पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रहा है, इसकी वजह से जो मिलर इंडाइसिस जनरेट होंगे उनको हमें फाइंड आउट करना है। तो जो मिलर इंडाइसिस का कॉन्सेप्ट होता है वो इस फॉर्मूला से रिलेट होता है, H ratio K ratio L is equals to A divide by O A, B divide by O B, C divide by O C. यहाँ पे ए बी सी ये तो लेटेस्ट कांस्टेंट है, ओके, और O A O B O C these are the intercept. आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने ये फिगर बता रखा है, इसमें एक्स वाई जेड एक्सिस पे यहाँ पे ये ओरिजिन है, यहाँ पे इंटरसेप्ट कर रखा है, O A is the intercept, O B and O C. इस तरीके से इंटरसेप्ट होते हैं। क्वेश्चंस में हमें इंटरसेप्ट्स ही दे रखे हैं, A two B and C, मतलब ओ ए ओ बी और ओ सी का वैल्यू दे रखा है। यहाँ पे पुट करेंगे ए बी एंड सी, ये सभी कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ से हमें ये फाइंड आउट होगा। अब हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम लेंगे और एलसीएम से मल्टीप्लाई करवा देंगे। ये वे होता है कि कैसे हम लोग एच के एल और मिलर इंडाइसिस फाइंड आउट करते हैं। तो जब दो से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि टू टू वन आ रहा है, पर यहाँ पे भी एक मिस्टेक है, टू वन, ओके, ये वन होगा और ये वन होने के बाद ये वन एंड ये टू, ओके। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ से जब हम लोग इसका एलसीएम लेंगे तो टू आएगा, जब टू से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो टू बन जा टू ही रहेगा, यहाँ पे टू बन जा टू और ऑलरेडी डिनोमिनेटर में एक टू है तो कैंसिल हो जाएगा, वन बचेगा, टू यहाँ पे आएगा और वही लिखा है टू वन टू, ओके। तो ये इस प्रॉब्लम का आंसर हो गया। थोड़ा सा मिस्टेक था, आप लोग ध्यान से एक बार देख लेंगे। आइए अब प्रॉब्लम नंबर सेवन की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पे हमें पूछ रहे हैं ये what is the value of L X L Y L Z, okay. और कम्यूटेटर ब्रैकेट दे रखा है, उसका हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है। क्वांटम मैकेनिक्स से क्वेश्चन आया था और बहुत ही इजी प्रॉब्लम था। अगर आपको थोड़ा भी कम्यूटेटर ब्रैकेट के बारे में, कम्यूटेटर अलजेब्रा जो होता है उसके बारे में थोड़ा भी इंफॉर्मेशन है, थोड़ा भी नॉलेज है, तो आप इस क्वेश्चन को ईजिली कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? एक जनरल रिलेशनशिप होता है, it is the These are the angular momentum components L X, L Y, L Z. Okay, तो इसके लिए एक जनरल रिलेशनशिप होता है, commutator bracket of L I comma L J is equals to iota h cross, ये लेवी सिविटा टेंसर होता है, epsilon I J K and L K. अब यहाँ पे एक कंडीशन होती है, जब आई जे के ये तीनों ही डिफरेंट होंगे तो यहाँ पे एल के, यानी कि अब सपोज फॉर एग्जांपल वन टू थ्री रहेगा तो तीनों ही डिफरेंट है तो यहाँ पे एल थ्री आ जाएगा। इसी तरीके से एक्स वाई जेड रहेगा, अगर एक्स वाई जेड तीनों ही डिफरेंट है तो यहाँ एल जेड आ जाएगा। अब यहाँ देखिए हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं, L Y comma L Z दे रखा था तो आयोटा एच क्रॉस तो आएगा ही आएगा। अब ये तीनों डिफरेंट, दोनों ही डिफरेंट है, आई जे मान लीजिए इससे, तो अगला क्या बचा, एक्स बचा, तो यहाँ पे एल एक्स आ जाएगा। अब साइक्लिक ऑर्डर मेंटेन रहेगा, एक्स वाई जेड ये चेंज नहीं होना चाहिए, एक्स के बाद वाई आएगा, वाई के बाद जेड आएगा। अगर जेड के बाद वाई आ जाता तो हम यहाँ पे एक निगेटिव साइन लगा देते हैं। तो इस तरीके से लेवी सेविटा टेंसर हम लोग यूज़ करते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया था आप ताकि जो है थोड़ा बहुत समझ में आ जाए। बाकी अगर आपको चाहिए तो आप नेट पे भी सर्च कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इस पर भी एक रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर अपलोड कर दूंगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो हमने यहाँ पे ये वैल्यू को पुट किया, जो हमारा इस वाले कम्यूटेटर ब्रैकेट का वैल्यू मिला था वो इस रिलेशनशिप में जो हमें दे रखा था उसमें पुट किया। पुट करने के बाद ये फाइंड आउट हुआ। अब हमें देख सकते हैं कि आयोटा एच क्रॉस कांस्टेंट है, इसको बाहर ले लेंगे, कम्यूटेटर रिलेशनशिप से बाहर आ जाएगा, और L X comma L X दोनों ही सेम क्वांटिटी हैं। अगर कम्यूटेटर ब्रैकेट के अंदर दोनों सेम वेरिएबल्स रहते हैं तो क्या होता है, जो कम्यूटेटर ब्रैकेट हो जाता होता है वो जीरो हो जाता है। तो यहाँ जीरो हो गया, आंसर हमारा जीरो आएगा, ऑप्शन फर्स्ट वाला जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से अब तक हमने सेवन क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं। आइए अब एट्थ क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। हमारा जो एट्थ एट एट्थ क्वेश्चन है वो दे रखा है यहाँ पे, the value of internal energy of a diatomic molecule at high temperature. एक डायटोमिक मॉलिक्यूल दे रखा है और जो टेम्परेचर है वो हाई है, हमें उसका इंटरनल एनर्जी फाइंड आउट करना है। तो इंटरनल एनर्जी फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले हमें degree of freedom find out करनी पड़ेगी, और degree of freedom find out करने के बाद हम लोग जो इक्विपार्टीशन थ्योरम होता है उसका यूज़ करेंगे कि वन डिग्री ऑफ फ्रीडम की करस्पॉन्डिंग हाफ केबीटी जो एनर्जी होती है। ओके, तो देखते हैं ज़रा क्या होता है डायटोमिक मॉलिक्यूल के केस में। ये डायटोमिक मॉलिक्यूल है और at very low temperature the degree of freedom तीन होती है और रूम टेम्परेचर पे डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइव होती है। टू जो थ्री तो ट्रांसलेशन तो रहेगा ही रहेगा, उसका जो टू और बढ़ जाता है इसमें रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम, और ये फाइनली सेवन हो जाता है एट हाई टेम्परेचर। इसमें क्या होता है कि जो हमारा वाइब्रेशन डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है वो भी इंक्लूड हो जाता है। Okay, seven degree of freedom हो गई, सेवन डिग्री ऑफ फ्रीडम हो गई तो वन डिग्री ऑफ फ्रीडम के करस्पॉन्डिंग हाफ केवीटी एनर्जी होगा, half KVT energy seven multiplied by half KVT, तो सेवन बाई टू के टी या के वी टी। ओके, तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। ये हमारा एट्थ प्रॉब्लम भी कंप्लीट हो गया। अब आइए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं, नाइन्थ प्रॉब्लम। नाइन्थ प्रॉब्लम में दे रखा था the form exponential two x t minus t square is generating function of. Simply एक फॉर्म दे रखा था और पूछा था कि ये किस मतलब आ, कौन से पॉलिनोमियल का जनरेटिव फंक्शन है। तो हमें पता है कि लीजेंड्रे पॉलिनोमियल का जेंडर वो जनरेटिव फंक्शन क्या होता है, हर्माइट पॉलिनोमियल का जनरेटिंग फंक्शन भी देख लेते हैं। सब तीनों मैंने लिख रखे हैं यहाँ पे, आप लोग देख सकते हैं क्लियरली। सबसे पहले बेसल का देख लेते हैं। तो बेसल के केस में exponential x by two t minus one by t, ये जनरेटिंग फंक्शन होता है, और equal to summation j suffix n t to the power n, ये जनरेटिंग फंक्शन कंप्लीट है। और आप लोगों को ये जनरेटिंग फंक्शन मेमोराइज भी होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है एग्जामिनेशंस में इनके ऊपर रिलेट करके भी क्वेश्चन पूछने लगे हैं। पहले नहीं आते थे, पर अभी दो तीन साल से लगभग पैटर्न बन चुका है कि आपको इनके ऊपर एक नया क्वेश्चन बन ही जाएगा। कभी आपको एक पॉलिनोमियल दे दिया जाएगा, फाइंड करवा ले करवा लिया जाएगा कि what is the value of P two P three, इस तरीके से फाइंड आउट करवा लेते हैं। कुछ कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड आउट करवा लेते हैं, तो इनको आपको याद कर लेना है। इसीलिए मैंने ये तीनों ही यहाँ पे लिख रखे हैं। ये लीजेंड्रे के केस में होता है और ये हर्माइट के केस में होता है। तो जो दिया गया यहाँ पे फॉर्म है जनरेटिव फंक्शन का, वो किससे मैच कर रहा है, हर्माइट पॉलिनोमियल से। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो सेकंड ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। ओके, तो हर्माइट पॉलिनोमियल का ये लीजेंड्रे फंक्शन BARC में पूछ लिया गया था, इसीलिए आप इसे मेमोराइज़ करेंगे। तीनों ही मेमोराइज़ कर लीजिए, ज़्यादा टफ भी नहीं है। और तो ये हमने आज नाइन प्रॉब्लम्स को डिस्कस किया। अब नेक्स्ट सेशन में और प्रॉब्लम्स देखेंगे। तब तक के लिए आप इन नाइन प्रॉब्लम्स को एक बार फिर से रिव्यू कीजिए कि क्या-क्या आपको नहीं आता है, क्या-क्या आता है, और अच्छे से एक बार फिर से सॉल्व करके देखिए। एक बार फिर से सॉल्व कर लेंगे तो अच्छा ही होगा, ऐसा नहीं कि आपका कुछ कम हो जाएगा या फिर घट जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, और तब तक के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much. ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। ओके।